गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप लोग सोकर उठ गए होंगे और मेरा वीडियो देखेंगे। तो मुझे ऐसी आशा है कि आप लोग देखेंगे और देखते भी हैं, और उसके लिए बहुत सारा thank you. तो दोस्तों आज का जो, क्योंकि मैं अभी कहीं घूमने नहीं जा पा रही हूँ, तो मैं ऐसे कहीं का अभी मतलब मैं महल जब घूमने गई थी उसके बाद मैं कहीं घूमने नहीं जा पा रही हूँ क्योंकि बहुत सारे काम है और मतलब एग्ज़ाम भी है तो पढ़ना भी रहता है, तो मैं घर में ही रह रही हूँ। तो मैंने सोचा कि क्यों ना वीडियो ब्लॉग ना डालने से अच्छा मैं यूट्यूब और ब्लॉग से रिलेटेड कुछ आपको जानकारी दे दूँ। तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं आ, आज एक और अच्छी नई जानकारी देती हूँ और वो बहुत ही मज़ेदार है ही। तो दोस्तों मैं अपने इस वीडियो में वही जानकारी आपको बताऊंगी जो मैंने किया है और जो मेरे साथ हुआ है। तो आज का जो वीडियो है आपने थंबनेल देख ही लिया होगा कि रेगुलर यूट्यूब में active rehne se क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। मुझे तो बहुत फ़ायदा हुआ है और आप लोग देख भी सकते हैं। तो आप लोग सोचेंगे कि ये झूठ बोलती है, हम तो कितने सालों से एक्टिव है पर हमको तो कुछ फ़ायदा नहीं हुआ, पर ऐसा नहीं है, फ़ायदा होता है। और यूट्यूब ही क्यों, आप अपने लाइफ में किसी भी फील्ड में हो, चाहे वो स्पोर्ट्स हो, चाहे आपका स्कूल हो, चाहे आपका कॉलेज हो, चाहे आपका ऑफिस हो या आपका घर हो, अगर आप एक्टिव हैं, ठीक है, आप बहुत मेहनत कर रहे हैं उस चीज़ में। हाँ ये बात है कि टाइम लग सकता है पर हम सफल ना हो ऐसा नहीं हो सकता है ना। तो आ, जैसे आप लोग वीडियोस डालते हैं ना, आप यूट्यूब में एक्टिव हैं, कुछ लोग क्या होते हैं व्यूज़ नहीं आ रहे, सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहे, तो वो क्या होते हैं एक्टिव नहीं रहते यूट्यूब में, और वो लोग हल्के में ले लेते हैं, अरे यार मेरे तो व्यूज़ नहीं बढ़ रहे हैं, मैं तो वीडियो नहीं डालूंगा। तो वो आपकी सबसे बड़ी गलती है कि आप लोग एक्टिव नहीं रहते हैं। अब बात करते हैं कि यूट्यूब में एक्टिव होने के फ़ायदे क्या-क्या हैं। मैं किसी और का एग्जांपल नहीं लूँगी, मैं अपना खुद का एग्जांपल लूँगी। जैसे मैंने अपना my first blog डाला, ओके, वो डाला, पहले दिन डाला, वो मतलब उस पर व्यूज़ ही नहीं आ रहे थे। मैंने कहा अरे मामा रहने दो, नहीं आएगा। फिर उसके अगले दिन एक घंटे में आप बिलीव नहीं करेंगे, बाकी में एक हज़ार सब्सक्राइबर और व्यूज़ तो ऐसे धड़ल्ले धड़ल्ले। मैंने कहा ये क्या होने लगा, और मतलब कमेंट्स इतना जल्दी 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 बढ़ने लगे। मैंने कहा ये सब क्या है, होता है ऐसा? मतलब मैंने कहा मैं वायरल हो गई, मैं इतनी खुश हुई। मेरे मामा है ना पूरे रीवा में कॉल कर दिए और ये निशा का vlog viral हो गया। मैंने भी अपने कुछ दोस्तों को बताया तो वो लोग मुझे हल्के में ले रहे थे, बोले अरे ये तो ऐसे ही होता है, तुम कहाँ लगी हो, एक दो दिन का फितूर है, फिर सब उतर जाएगा।
पर उनको क्या पता यूट्यूब का फितूर एक बार चढ़ गया तो वो उतरने वाला नहीं है, ठीक है। तो vlog viral हुआ तो अगर मैं चाहती तो अगर मैं यूट्यूब को हल्के में लेती तो मैं शायद ब्लॉग नहीं डालती, ब्लॉग नहीं डालती मुझे, क्योंकि मैं एक्टिव नहीं रहती तो मेरा जो वीडियो वायरल हुआ वो वहीं का वहीं रह जाता, शायद मेरे सब्सक्राइबर भी कम हो जाते। पर मैंने क्या किया, उसके तुरंत बाद मैंने एक और ब्लॉग डाला, उसके बाद डाला, उसके बाद मतलब मैंने कंटिन्यू किया, कंटिन्यू, और बीच में मैंने थोड़ा गैप ले लिया क्योंकि मुझे लगा कि अब शायद थोड़ा रुक जाते हैं। पर फिर मैंने एक चीज़ देखी कि यूट्यूब में एक्टिव ना रहने से आपके सब्सक्राइबर भी कम होते हैं, आपके चैनल का इम्प्रेशन भी डाउन होता है और आपके जो डॉलर हैं वो भी कम होते हैं। अभी आप देख सकते हैं, मतलब कुछ टाइम से मेरे जो मैं जो भी वीडियो या व्लॉग डालती हूँ तो उस पर व्यूज़ कम आ रहे हैं। तो आप सोचिए मेरे दस हज़ार सब्सक्राइबर हैं, अब मैं सोचूँ अरे यार मेरे दस हज़ार सब्सक्राइबर हैं, मेरे व्यूज़ कम है यार, मैं छोड़ रही हूँ, मैं नहीं डालूँगी। तो मैंने मैंने ऐसा नहीं किया, मैंने कहा अच्छा है ना, ठीक है कम है, मैं और मेहनत करूँगी और अच्छा वीडियो लाऊँगी, पर मुझे रुकना नहीं है, है ना। मैं आप लोगों को भी सजेस्ट करूँगी, ठीक है ना, व्यूज़ नहीं आ रहे, सब्सक्राइबर नहीं आ रहे, तो क्या हुआ, आप डालते जाइए डालते जाइए, क्या पता आपकी किस्मत अच्छी हो और एक ब्लॉग वायरल ही हो जाए, हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, है ना। तो मैंने इसको कंटिन्यू किया, है ना, भले व्यूज़ कम आते हैं तो क्या, पर आज आप रिज़ल्ट देख सकते हैं खुद मेरा, मतलब दो महीने के अंदर मैं दस हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट कर चुकी हूँ। ये एक कोई आम बात नहीं है, बहुत ही ख़ास बात है मेरे लिए, तो बहुत ख़ास बात है। दस हज़ार सब्सक्राइबर वो भी दो महीने में, और मेरे चैनल का जो इम्प्रेशन है वो भी बहुत अच्छा है। सब्सक्राइबर तो आप देख ही रहे हैं, आप लोग बोलते भी मैम सब्सक्राइबर कैसे बढ़ गए, वो इसलिए बढ़े क्योंकि मैं एक्टिव रहती थी, मैं कुछ ना कुछ सोचती थी कि क्या लाऊँ क्या जा क्या लाऊँ जिससे लोग पसंद करें मेरे ब्लॉग को। तो आप लोग भी मेहनत करिए, रुकिए मत, डेली ब्लॉग डालिए, है ना, ठीक है ना। जैसे कि आप डेली डाल रहे डेली डाल रहे किसी के पास नोटिफिकेशन सजेशन आ रहा है तो उसने आपके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, पर वो सोचेगा ये बंदा डेली ब्लॉग डालता है, क्या है ऐसा, चलो जाके देखते हैं। फिर क्या पता अगर उसको आपका ब्लॉग चैनल अच्छा लगा तो उससे क्या कर दिया, आपको सब्सक्राइब कर दिया। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो कि यूट्यूब में एक्टिव डेली रहने से क्या-क्या फ़ायदे हैं, क्या-क्या प्रॉफिट है। जैसे अभी मैं एक दिन में दो वीडियो डाल रही हूँ क्योंकि मैंने कल कहा भी और मैं डालूंगी भी, तो उससे मुझे बहुत प्रॉफिट हो रहा है। वो क्या हो रहा है मैं आपको बहुत जल्दी बताऊंगी, अभी जब तक काम सक्सेस ना हो तो बताना नहीं चाहिए। तो फिर से thank you, और वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना कैसा लगा, क्या कमी रही वो भी बताया करो, क्योंकि आप बताएंगे नहीं तो मैं सीखूंगी कहाँ से। और चैनल नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और जो सब्सक्राइब करे हैं वो प्लीज़ मेरे वीडियो को देखें और लाइक करें, खूब सारा प्यार दें। Thank you.